अमेरिका का एक अखबार है द न्यूयॉर्क टाइम्स, वामपंथियों के बीच में बहुत फेमस है। ये वामपंथी शब्द मैं बहुत सोच समझ के इस्तेमाल कर रहा हूँ, क्योंकि इसमें अक्सर india के बारे में, भारत के बारे में तमाम ऐसी चीज़ें जो इसकी अपयश के बारे में बातें करती हैं, अक्सर छापी जाती हैं। समय था 28 सितंबर 2014। इस अखबार में एक कार्टून छपता है। वो कार्टून था, उसमें एक एलिट क्लब है, उसमें space में कुछ लोग बैठे हुए हैं। दरवाजे पर नॉक करता है एक भारतीय किसान है जो अपनी गाय के साथ इस डोर को नॉक कर रहा है और अंदर आने की परमिशन मांग रहा है। इसका बहुत ही क्रिटिसिज्म हुआ, पूरे देश दुनिया में इसके बारे में बहुत हो हल्ला मचता है। इतना हो हल्ला मचता है कि न्यूयॉर्क टाइम्स को इसके बारे में एक माफीनामा छापना पड़ता है। समय का चक्र बदलता है। समय आता है 4 जुलाई 2023। भारत अपना अगला मिशन लॉन्च करता है चंद्रयान 3। इसके लॉन्च के बाद वही न्यूयॉर्क टाइम्स के हेडलाइंस के पन्ने बदल जाते हैं। वो कहता है भारत उभरता हुआ सितारा। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है अतुल श्रीवास्तव और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ SUBSCRIBE करें और मुझे सपोर्ट करें। बात करते हैं आज भारत के space प्रोग्राम के बारे में। भारत का space प्रोग्राम स्टार्ट कैसे हुआ, प्राइवेट प्लेयर्स क्या कर रहे हैं, दुनिया में क्या हो रहा है, क्या चंद्रयान 3 ही हमारी सफलता है, क्या और भी चीजें हैं जो पाइपलाइन में हैं और भारत उनकी तरफ बढ़ रहा है, इसके बारे में आज समझने की कोशिश करेंगे अपनी स्पेशल सीरीज space के बारे में। आज space प्रोग्राम के बारे में भारत काफी सक्सेसफुल है। भारत की जो space एजेंसी है इसरो, उसने अभी तक करीब 160, 165, अ, मिशंस किए हैं, काफ़ी सारे उसमें से सक्सेसफुल रहे हैं। भारत में आज की डेट में करीब 140 स्टार्टअप्स हैं space में काम करते हुए। भारत दुनिया का चौथा देश बनने जा रहा है जो अंतरिक्ष में इंसान को भेजेगा। भारत मंगल पर पहले प्रयास में पहुंचने वाला दुनिया का इकलौता और पहला देश बन चुका है। ऐसी बहुत सारी सफलताएं हैं भारत के खाते में। लेकिन अगर देखें तो टोटल जो दुनिया में space के बारे में रिसर्च हो रही, चीजें हो रही हैं, उसमें भारत की हिस्सेदारी बहुत कम है। ये हिस्सेदारी कम क्यों है, कैसे शुरू होती है भारत की जर्नी? जब भारत 1947 में स्वतंत्र होता है तो हमारे पास बहुत ज़्यादा साधन नहीं थे, संसाधन नहीं थे, हमारे पास अलग चुनौतियां थी। खाने की चुनौतियां थी, महामारी की चुनौती थी, हेल्थ, स्वास्थ्य, शिक्षा, इन चीज़ों की चुनौतियां थी। भारत के पहले प्रधानमंत्री श्री जवाहरलाल नेहरू इसके बारे में ध्यान दे रहे थे।
साथ ही साथ वो ये भी चाहते थे कि हम बाकी चीज़ों में अपना समय और संसाधन नष्ट ना करें और कम से कम भारत की बुनियादी चीज़ों पर ध्यान दें। समय थोड़ा सा बदलता है, करीब 10 से 15 साल आगे बढ़ते हैं। साल है उन्नीस सौ बासठ। उन्नीस सौ बासठ में एक बहुत ही फेमस फिजिसिस्ट हैं विक्रम साराभाई। विक्रम साराभाई को प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी बुलाते हैं मिलने के लिए और उनसे कहते हैं, भारत के space प्रोग्राम की अगुवाई करो। space प्रोग्राम का एक नाम होता है, नाम होता है Indian National Committee for Space Research. ये कमेटी बनती है, विक्रम साराभाई उसको, अ, उसकी अध्यक्षता करते हैं, उसके संगठन प्रमुख बनते हैं। समय बीतता है, अब विक्रम साराभाई को ये जिम्मेदारी तो मिल गई कि आपको ये इंडियन space रिसर्च के बारे में काम करना है, लेकिन उनके पास कोई संसाधन नहीं थे, चीज़ें स्टेब्लिश नहीं थी, कोई इंस्टीट्यूशन नहीं था। वो कुछ ग्रेजुएट्स हायर करते हैं, कुछ ग्रेजुएट्स पोस्ट ग्रेजुएट्स हायर करते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी, जो इंडियन space के लिए फर्स्ट रिक्रूट जो जिस बैच को किया गया था, ज़्यादातर उसमें से बिना किसी फॉर्मेलिटी के किया गया था। केवल ये बोला गया था कि अगर आप वॉलंटियर करना चाहते हैं तो आइए, हम एक space रिसर्च से रिलेटेड कुछ प्रोजेक्ट कर रहे हैं, उसमें वॉलंटियर करिए। बहुत सारे लोग आते हैं, देश के कोने-कोने से लोग आते हैं और उसमें वॉलंटियर करते हैं। कई सारे लोग बाद में उसी space प्रोग्राम को ज्वाइन भी कर लेते हैं। कई सारे लोग ऐसे होते हैं जो उस प्रोग्राम में केवल वॉलंटियर करते हैं। विक्रम साराभाई ने नासा के साथ कोलैबोरेशन किया और उन लोगों को जो फर्स्ट बैच ऑफ रिक्रूट्स थे और जो वॉलंटियर्स थे, उनमें से काफी सारे लोगों को नासा ट्रेनिंग करने के लिए भेजा। नासा ने ट्रेनिंग कराने के साथ-साथ, जो ये लोग गए थे इनको ट्रेनिंग कराने के साथ-साथ एक अपना सैटेलाइट भी देता है, पुराना सैटेलाइट देता है, नाइके अपाचे नाम का। नाइके अपाचे सैटेलाइट भारत लाई जाती है। उसके बाद उसे उन्नीस सौ तिरसठ में लॉन्च किया जाता है। उसके लॉन्च की कहानी भी बहुत ही दिलचस्प है। उसके लॉन्च के लिए कोई जगह नहीं थी, कोई space नहीं था। विक्रम साराभाई और उनके साथ बाद में भारत के राष्ट्रपति बने श्री अब्दुल कलाम, ये दोनों लोग जाते हैं और केरला में इसके लिए एक जगह ढूंढते हैं। वो जगह इन्हें मिलती है थुम्बा नाम के गांव में एक चर्च, गांव का ही एक चर्च है, उसका कंपाउंड इन्हें मिलता है। वो चर्च के प्रीस्ट के पास जाते हैं, उससे रिक्वेस्ट करते हैं, उससे बातें करते हैं। प्रीस्ट इनको वो जगह देने के लिए तैयार हो जाते हैं। वहां पर बनाया जाता है लॉन्चिंग पैड, जहां से सैटेलाइट को लॉन्च किया जाता है। वो लॉन्चिंग पैड बनाया जाता है बिल्कुल मिनिमल रिसोर्सेज के साथ, जो वहां पर लोकल रिसोर्सेज अवेलेबल थे, लोकल चीजें अवेलेबल थी।
आपको जानकर हैरानी होगी कि जो सैटेलाइट यूएस से भारत आई थी, जो तो वो बेसिकली असेंबली लाइन में लाकर रखी गई थी। अब वहां से उस गांव तक लाने, उस गांव के कंपाउंड तक, लॉन्च पैड तक लाने के लिए कोई संसाधन नहीं थे, क्योंकि कोई वैसा ट्रक या कुछ ऐसी चीजें वहां पर अवेलेबल नहीं थी जिससे उसको लाया जाए। वो पूरा का पूरा सैटेलाइट असेंबल करने के बाद बैलगाड़ी पर लादकर, जो इंडियन जुगाड़ सिस्टम है, बैलगाड़ी पर लादकर वो लेकर आया जाता है वहां लॉन्च पैड के स्टेशन पे, उस कंपाउंड में। और जो रॉकेट है, जिस रॉकेट से लॉन्च किया जाना है, उस रॉकेट को लाया जाता है साइकिल से। साइकिल के पीछे बांधा जाता है और वो साइकिल चलाते हुए लेकर आया जाता है रॉकेट को, वहां से लॉन्च किया जाता है। भारत ने ये जर्नी वहां से स्टार्ट करी जब हमारे पास संसाधन नहीं थे, लेकिन एक इंसान था, कुछ लोग थे जिनका नाम डॉक्टर विक्रम साराभाई, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जैसा था। उन लोगों के आंखों में एक विजन था भारत को आगे ले जाने का। उन लोगों ने वो सपना देखा और बिना संसाधन के एक रॉकेट लॉन्च करते हैं। समय और बीतता है, साल आता है 1975। साल 1975 में भारत अपना पहला सैटेलाइट लॉन्च करता है। सैटेलाइट का नाम आपने जीके में जरूर याद किया होगा, पढ़ा होगा या रटा होगा, आर्यभट्ट। भारत का पहला सैटेलाइट आर्यभट्ट। भारत आर्यभट्ट लॉन्च करता है मौसम और उससे रिलेटेड चीजों की जानकारी करने के लिए। ये सैटेलाइट जब लॉन्च की जाती है, भारत के पास फिर भी उतने संसाधन नहीं थे कि वो अपने खुद के व्हीकल से लॉन्च करे। मतलब जिस रॉकेट पर रख के सैटेलाइट लॉन्च किया जाता है, वो व्हीकल, वो रॉकेट अपना भारत का नहीं था, वो रसिया के रॉकेट से लॉन्च करता है भारत। समय और बीतता है, साल आता है 1980। 1980 में भारत अपना अगला उपग्रह लॉन्च करता है, अगली सैटेलाइट लॉन्च करता है। तब तक भारत ने अपना खुद का व्हीकल डेवलप कर लिया था। भारत अपने खुद के व्हीकल पर लॉन्च करता है अपना अगला सैटेलाइट। तब से लेकर आज तक बहुत सारे चेंजेस आ गए हैं, बहुत सारे बदलाव आ गए हैं। भारत space में एक अग्रणी नाम हो गया है। जैसा कि मैंने आपको अभी पहले कुछ समय पहले बताया कि भारत की, भारत में करीब 140 रजिस्टर्ड space स्टार्टअप्स हैं, 140 space स्टार्टअप्स। भारत का जो आधिकारिक गवर्नमेंट बॉडी है space रिसर्च से रिलेटेड, इसरो, जो वो करीब एक के आसपास मिशंस कर चुकी है। भारत मंगल ग्रह के ऑर्बिट में पहुंचने वाला, फर्स्ट ट्राई में पहुंचने वाला दुनिया का पहला राष्ट्र बन चुका है। भारत ने एक रॉकेट लॉन्च करा था, उसमें एक साथ 104 सैटेलाइट लॉन्च किए थे। वो उस समय का वर्ल्ड रिकॉर्ड था। बाद में अमेरिका की जो private agency space X, Elon Musk वाली, उसने इस रिकॉर्ड को तोड़ा, लेकिन वो दुनिया का उस समय का सबसे बेहतरीन प्रोग्राम था, एक बार में 104 सैटेलाइट लॉन्च करने का। तब से समय बहुत बीतता है। जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, इतना सब होने के बावजूद भारत अगर विश्व पटल पर देखें तो अभी भी बहुत चीजों में थोड़ा सा पीछे हमें दिखता है। जैसे अगर 2022 के डेटा की बात करें तो यूएस ने करीब साढ़े पांच हजार space ऑब्जेक्ट छोड़े एक साल में। वहीं भारत करीब सवा एक सौ, एक सौ पच्चीस या एक सौ अट्ठाईस ऑब्जेक्ट्स के आसपास ही छोड़े पूरे एक साल में। इसका मतलब भारत इस रेस में थोड़ा सा पीछे है। अगर हम पूरी परसेंटेज वाइज इकोनॉमी में देखें तो भारत की space इकोनॉमी दुनिया की space इकोनॉमी का केवल दो परसेंट है, और अगर नंबर वाइज भी देखें तो करीब हम सातवें आठवें नंबर पे आते हैं। लेकिन भारत के पोटेंशियल में कुछ बात है, पूरी दुनिया के लोग बात करते हैं। क्या बातें करते हैं, क्या ऐसा चेंज हुआ है? चेंज हुआ है 2020 में। 2020 में भारत ने प्राइवेट प्लेयर्स को अलाउ किया कि आप आइए और space प्रोग्राम में खुद भी कंट्रीब्यूट करिए। मतलब अब कोई प्राइवेट प्लेयर भी अपना सैटेलाइट बना सकता है, लॉन्च कर सकता है, इंफॉर्मेशन दे सकता है और बहुत तरीके की एक्टिविटीज कर सकता है space में। अब केवल गवर्नमेंट का रूल, गवर्नमेंट की, के, के, का कंट्रोल नहीं रह गया है, उसने लिवरेज कर दिया है सबके लिए। ऑफ कोर्स उसके लिए लाइसेंसिंग और कई सारी चीजों की जरूरत है। लेकिन केवल 2020 से ये स्टार्ट नहीं हुआ, ये स्टार्ट हुआ करीब 20 साल पहले से। 20 साल पहले से भारत की कई सारी ऐसी कंपनीज थी, प्राइवेट कंपनीज थी, जो space प्रोग्राम में थोड़ा बहुत हेल्प करती थी। मैं आपको कुछ सरप्राइजिंग नाम बताता हूं। एक सरप्राइजिंग नाम है गोदरेज। गोदरेज का नाम आपने सुना होगा। गोदरेज के ताले आते हैं, गोदरेज की पहले अलमारी आती थी, गोदरेज का साबुन आता है, गोदरेज का गुड नाइट आता है, मच्छर भगाने वाला। बहुत सारे ऐसी चीजें आपने सुनी होंगी। लेकिन गोदरेज ने एक इंजन भी डेवलप किया, विकास इंजन। मोदी जी वाला विकास नहीं, गोदरेज वाला विकास। वो विकास इंजन भारत के चंद्रयान के जो मिशंस हुए हैं उसमें यूज हुआ है।
इसी तरीके से आंध्रा शुगर्स करके एक कंपनी है, उसने भी बहुत से कंपोनेंट डिजाइन और सपोर्ट किए हैं इसरो के प्रोग्राम में। ये लोग ज़्यादातर इसरो को सपोर्ट करते थे, लेकिन उस समय इनके space प्रोग्राम का आ, मतलब ये नहीं होता था कि मुझे इससे पैसे कमाने हैं। वो ज़्यादातर इस पर्पज से करते थे, उनको प्राउड फील होता था कि मैं कंट्री के लिए कुछ कर रहा हूँ, कंट्री के space प्रोग्राम में कुछ कंट्रीब्यूशन अपना कर रहा हूँ। लेकिन हम जानते हैं जब तक केवल प्राउड और अस्मिता की बात होती है तब तक हम लोग एक पूरी इकोनॉमिकल मॉडल नहीं डेवलप कर पाते हैं। एक पूरा मॉडल डेवलप करने के लिए उसमें चाहिए होता है कि कुछ ऐसा किया जाए कि लोग इससे पैसे भी बनाएं, कुछ प्रॉफिटेबिलिटी भी हो, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आए और ये space ग्रो हो। 2020 में वही हुआ। 2020 में जब गवर्नमेंट ने इसमें प्राइवेट प्लेयर्स को अलाउ किया कि प्राइवेट प्लेयर्स अब आ सकते हैं और space में काम कर सकते हैं, बहुत सारे नए नए आइडियाज़ आए। ये जर्नी स्टार्ट होती है दुनिया के कई और देशों से, जैसे यूएस की स्पेस एक्स जो इलॉन मस्क की कंपनी है, वो खुद बहुत सारे इनोवेशन करती है और प्राइवेट प्लेयर में बहुत अच्छी तरीके से है। दूसरी एक कंपनी है जो आपने बहुत सारे एरो, एरोप्लेन्स के नाम देखे होंगे, बोइंग, जो एरोप्लेन्स के चीज़ें डिज़ाइन करती है, उसने बहुत सारे space के भी space क्राफ्ट और इस तरीके के उसके पार्ट्स कंपोनेंट डिज़ाइन किए हैं। उसी तरीके से यूरोप में एक कंपनी है एरियन space. यूरोप के जितने भी सैटेलाइट वगैरह लॉन्च करने वाले प्रोग्राम होते हैं वो ज़्यादातर एरियन space लॉन्च करती है। ये मैंडेट नहीं है, बट एरियन space एक as a private player Europe में बहुत अच्छा काम कर रही है। अब समझते हैं कि प्राइवेट प्लेयर्स की जगह कहां पर है। देखिए, space प्रोग्राम में दो तरीके की चीजें होती है, दो तरीके के सर्विसेज होते हैं। एक अपस्ट्रीम सर्विसेज होती है, एक डाउनस्ट्रीम सर्विसेज होती है। अपस्ट्रीम सर्विसेज मतलब आप सैटेलाइट लॉन्च कर रहे हो, सैटेलाइट बना रहे हो, ऊपर भेज रहे हो, उस तरीके की जो सर्विसेज है वो अपस्ट्रीम सर्विसेज है। डाउनस्ट्रीम सर्विसेज होती है जो उनका डेटा आता है, जो डेटा हमें कलेक्ट हो रहा है वो सैटेलाइट वगैरह भेजने के बाद, उनके डेटा को लेकर कुछ आप यहां पर सर्विसेज बेच रहे, यूज कर रहे हो, वो डाउनस्ट्रीम सर्विसेज है। जैसे मौसम का हाल, मान लो कोई कंपनी है, उसने किसी सैटेलाइट से डेटा लिया, उसके बाद यहां पर उस डेटा को एनालिसिस करती है और एनालिसिस करने के बाद वो मौसम के अलर्ट भेजती है, तो वो डाउनस्ट्रीम सर्विसेज है। और जो कंपनी सैटेलाइट जिस कंपनी ने भेजा हुआ है, जिस कंपनी ने या जिस एजेंसी ने सैटेलाइट भेजा हुआ है, वो अपस्ट्रीम सर्विसेज में आती है। भारत में अभी भी करीब 66% डाउनस्ट्रीम सर्विसेज जो प्राइवेट प्लेयर्स है वो कर रहे हैं, लेकिन अब कई सारी ऐसी कंपनीज आई हैं जिन्होंने अपस्ट्रीम सर्विसेज में भी ध्यान देना स्टार्ट किया है। इसी क्रम में एक बहुत ही अच्छी कंपनी का नाम आता है ध्रुवा space. संजय करके हैं इसके फाउंडर ध्रुवा space के। 2015 के आसपास इन्होंने एक पहला अपना सैटेलाइट लॉन्च किया था स्पेस एक्स की मदद से।
और उसके बाद ऐसी नौबत आ गई थी कि इनको लग रहा था कि मुझे बेचना पड़ेगा, अपना अपना जो स्टार्टअप है वो बेचना पड़ेगा। लेकिन 2020 में प्राइवेट प्लेयर्स के लिए ये space ओपन हो जाने के बाद, फॉर्मली ओपन हो जाने के बाद ये बहुत अच्छा कर रही है। इसी तरीके से एक कंपनी है बेंगलोर बेस्ड दिगांतरा। दिगंतरा क्या करती है, ये space डेबरी पे काम करती है। space डेबरी क्या होता है, देखिए हम हर मैंने आपको बताया कि अभी 2022 में ही यूएस ने करीब साढ़े पाँच हज़ार सैटेलाइट ऊपर छोड़े। सैटेलाइट मतलब space ऑब्जेक्ट्स ऊपर छोड़े। अब ये ऑब्जेक्ट्स तो खराब होते हैं, कुछ समय बाद खराब होते हैं, लेकिन उनको धरती पर वापस ले आना, उनको नष्ट करना, उनके जो पार्टिकल हैं, उनके जो टूटे मलबा है, जो खराब मटेरियल है, वो एक बहुत ही कॉस्टली एक्सरसाइज होता है। तो अभी तक ज़्यादातर चलन ये है कि वहीं पर उन्हें छोड़ दिया जाता है ऊपर, वो आकाश में पड़ते रह, पड़े रहते हैं और ऐसे घूमते रहते हैं खराब होने के बावजूद। कई बार वो कभी समुद्र में गिर जाते हैं, कभी कहीं पर गिर भी जाते हैं, बट ज़्यादातर वहाँ पर पड़े रहते हैं। आज के समय में अगर देखें तो धरती के चारों तरफ ऐसे चक्कर लगाने वाले करीब 10 करोड़ ऑब्जेक्ट हैं। 10 करोड़ ऑब्जेक्ट हैं। कुछ छोटे-छोटे टुकड़े हैं, एक सेंटीमीटर छोटा टुकड़ा है, कोई कुछ बड़े-बड़े पूरे के पूरे सैटेलाइट हैं। 2021 में इसी तरीके से एक space डेब्री से चाइनीज सैटेलाइट की टक्कर हो गई थी और पूरा वो सैटेलाइट ही नष्ट हो गया था, खराब हो गया था। इसका मतलब ये space डेब्री जो है वो बहुत ही खतरनाक चीज़ है और आगे आने वाले समय में space डेब्री और बढ़ेगी, ये कचरा जो है, space का कचरा जो है वो और बढ़ेगा। तो उसके लिए बेंगलोर बेस्ड कंपनी दिगांतरा जो मैंने आपको बताई वो आ, अच्छा काम कर रही है। उन्होंने क्या किया, उनका एक मतलब एक ऑब्जेक्टिव है कि मैं करीब 40 सैटेलाइट छोड़ूंगा और जो space डेब्रीज है उनको एनालिसिस करेगी और उसके बारे में इंफॉर्मेशन करेगी। तो एक बहुत अच्छा ये स्टार्टअप है जो चल रहा है। इसी तरीके से एक स्टार्टअप मुझे याद आ रहा है पिक्सल। तो पिक्सल, जैसे आपने गूगल अर्थ देखा है, गूगल अर्थ हम लोग मैप वाला यूज करते हैं ना, गूगल मैप। तो गूगल अर्थ में क्या होता है कि आप जूम करते जाते हैं, जूम करते जाते हैं, जूम करते करते अपने घर की पिक्चर भी आप देख सकते हो ऊपर से फोटोज। लेकिन इसमें क्या है, उतनी क्लैरिटी नहीं होती और इतनी डिटेलिंग नहीं होती कि उससे कुछ और एनालिसिस किया जा सके उन डेटा से। पिक्सल करके जो कंपनी है वो हाइपर स्पेक्ट्रम इमेजेस प्रोवाइड करती है, मतलब इतनी डिटेल इमेजेस और वीडियोस और डिटेलिंग प्रोवाइड करती है कि उससे आप ये देखकर बता पाओगे कि ज़मीन में कहाँ पर नमी है, कहाँ पर नमी नहीं है, किस तरीके की कोई अगर फसल लगी हुई है तो फसल में रोग लगा कि नहीं। इनका ऑब्जेक्टिव ये नहीं है कि केवल एक सैटेलाइट छोड़ेंगे और वो करेगी। एक सैटेलाइट इन्होंने कब का छोड़ दिया, शकुंतला नाम का एक सैटेलाइट इन्होंने लॉन्च किया था। उसके बाद इनका है कि हम मल्टीपल छोड़ेंगे सैटेलाइट और सारी घूम रही होंगी अर्थ के चारों तरफ, और वो हर दो दिन में हर एक जगह को रिपीट करेंगे, मतलब कोई ना कोई सैटेलाइट आपके घर के ऊपर हर दो दिन बाद गुजरेगी और वहां से इमेजेस कैप्चर करेगी और उस डेटा को एनालिसिस करेगी। तो ये बहुत ही अच्छा स्टार्टअप स्टार्ट किया है। ये सब इंडियन स्टार्टअप्स है बाय द वे जो मैं आपको बता रहा हूँ। एक कंपनी है वन वेब। वन वेब क्या करती है, वन वेब ने एक सैटेलाइट लॉन्च किया 2020 में। वो रस, एक रशियन इंजन से, रशियन space agency से लॉन्च किया रशियन कंपनी ने। अब उनको 2022-23 में कुछ 36 और लॉन्च करने थे। उनका ऑब्जेक्टिव है कि करीब वो 400 सैटेलाइट के आसपास लॉन्च करेंगे, मतलब एक लॉन्च नहीं करेंगे। तो ये बेसिकली इंटरनेट कनेक्शन सैटेलाइट से देना चाह रहे हैं, चाह रहे हैं कि कभी भी आपको इंटरनेट कनेक्शन चाहिए तो जब भी डिस्कनेक्शन की प्रॉब्लम आती है, डाउन हो जाता है, वो प्रॉब्लम्स खत्म हो और सैटेलाइट से आपको इंटरनेट मिले। अच्छा आइडिया है। इलॉन मस्क की भी एक कंपनी है स्टारलिंक, वो भी इसी डायरेक्शन में काम करती है। लेकिन अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आई कि जब रशियन कंपनी से इनको दोबारा लॉन्च करनी कर, करनी थी तो रशिया कंपनी ने मना कर दिया। क्यों मना कर दिया? क्योंकि तब तक रशिया और यूक्रेन में लड़ाई स्टार्ट हो गई थी। जब लड़ाई स्टार्ट हो गई थी तो रशिया को डर था कि चूंकि ये जो कंपनी है इसको फंडिंग यूके से मिली हुई है तो कहीं यूके गवर्नमेंट मिलिट्री पर्पज से इसको यूज ना करे, तो रशिया ने मना कर दिया इसे लॉन्च करने से। अब वो आते हैं इसरो के पास, इसरो ने लॉन्च कर दिया 36। देखिए अभी रसिया और चाइना दो ऐसी कंट्रीज हैं जो बहुत ही इकोनॉमिकल सैटेलाइट लॉन्चिंग की सुविधा देती है और बहुत ही इकोनॉमिकल आप लॉन्च कर सकते हो। बट india को उसमें एडवांटेज मिल रहा है क्योंकि दुनिया में कहीं ना कहीं ये जो जियो पॉलिटिक्स है उसका फायदा आज india को मिल रहा है। भारत में space बिजनेस का बहुत ही अच्छा स्कोप है। भारत इस समय अपनी पूरी रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि भारत आने वाले एक दशक में कम से कम दुनिया का सबसे महत्वपूर्ण प्लेयर हो जाएगा space रेस में। आपको क्या लगता है मुझे COMMENT करके बताइए। तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।